नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth First. दोस्तों आज है तारीख सेकेंड ऑफ जून 2020 और आज आए हैं ब्रिटानिया के रिजल्ट्स, ब्रिटानिया के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स। दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए ब्रिटानिया एफएमसीजी के बिजनेस में एक दिग्गज कंपनी है। तो दोस्तों इसके रिजल्ट्स को डिस्कस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो क्या चीज़ें हैं खास उन पर नज़र डाल लेते हैं। सबसे पहली चीज़ तो आपको हम बता देते हैं कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स के बारे में। जो टोटल इनकम आई है वो आई है 2946 करोड़, जो कि पिछले क्वार्टर में थी 3047 करोड़। तो आपको दिखाई पड़ रहा है मार्जिनल डिक्रीज है इन टोटल इनकम, जबकि कोरोना का लास्ट अप्रॉक्सीमेटली लास्ट 10 डेज में इफेक्ट पड़ा था, बट उतना ज़्यादा बिजनेस पे इफेक्ट दिखा नहीं है, टोटल इनकम पे ज़्यादा इफेक्ट दिखा नहीं है। और हाउएवर पिछले साल के कंपैरिजन के बारे में बात करें, पिछले साल के इसी क्वार्टर में 2860 का रेवेन्यू था, टोटल इनकम था, वो बढ़ करके हो गया है 2946 crore, which is a positive sign. अगर हम लोग बात करें total profit for the period, तो total profit for the period में भी थोड़ी सी मार्जिनल बढ़ोतरी है, जो कि आया है 372 करोड़ एज कंपेयर टू पिछले क्वार्टर में जो कि था 369 करोड़ और पिछले साल इसी क्वार्टर में था 294 करोड़। तो ओवरऑल आप देख सकते हैं कि प्रॉफिट फॉर द पीरियड में there is a slight improvement. उसी प्रकार से दोस्तों आप देख सकते हैं कॉम्प्रिहेंसिव इनकम में भी there is a slight marginal increase in the profitability as compare to previous quarter. तो प्रीवियस क्वार्टर कंपैरिजन में स्लाइट सा इंप्रूवमेंट है और वही चीज़ उसके अर्निंग पर शेयर पे भी रिफ्लेक्ट हो रही है, जो कि आई है 15.58, जो कि पिछले क्वार्टर में था 15.5 के आसपास और पिछले साल इसी क्वार्टर में था 12.37। तो इसका मतलब क्या है कि is there a very very big jump, very good growth? तो दोस्तों ऐसा नहीं है। मेरे हिसाब से स्टॉक की जो वैल्यूएशन है वो काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड है। तो स्टॉक क्या गिरेगा, कितना गिरेगा, इसको भी समझते हैं। एक बार मेजर जो की टेक अवे है उनको एक बार दोहरा लेते हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। FMCG major Britannia has reported consolidated revenue growth of from sales of goods at 2%। तो 2% का कंसोलिडेटेड रेवेन्यू में ग्रोथ है। अगर हम लोग बात करें नेट प्रॉफिट की तो 26% बढ़ा है, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। टोटल टैक्स एक्सपेंस गिरा गिरे हैं, जिसके कारण आपको ये प्रॉफिटेबिलिटी ज़्यादा दिख रही है, क्योंकि टैक्स एक्सपेंसेस कम हो गए हैं, ऑलमोस्ट हाफ हो गए हैं, जो कि यहाँ 85 crore as compare to 155 crore the last year. अगर हम लोग बात करें ब्रिटानिया के रेवेन्यू ग्रोथ के बारे में तो 20% की रेवेन्यू ग्रोथ नज़र आ रही है। और ये इंपॉर्टेंट फिगर्स हैं दोस्तों जो कि आपको at the back of your mind रखने हैं while analysing the the company as such. तो जो चीज़ दो चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं वो आपको ध्यान में रखनी है। सबसे पहली चीज़, कंसोलिडेटेड रेवेन्यू में इंक्रीमेंट हुआ है 4% जो कि बढ़ा है, और जो नेट कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट आया है उसमें 21% का ग्रोथ है। सो ये एक पॉजिटिव चीज़ है, लेकिन उसको फ्यूल किया है कम जो you know tax expenses कम हुए हैं उसके कारण, नॉट बिकॉज कि you know sales बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं या फिर बहुत अच्छे मार्जिन इंप्रूव हो गए हैं, not because of that reason, because of the lack of tax tax expenses. तो टैक्स एक्सपेंसेस कम हुए हैं जिसके कारण आपको प्रॉफिटेबिलिटी में थोड़ा सा ज़्यादा इंक्रीमेंट दिख रहा है। लेकिन जो कंपनी की कमेंट्री है उन्होंने बोला है कि देयर आर सम चैलेंजेस, उनको ऐसा लग रहा है कि आगे भी चैलेंजेस हो सकते हैं, आ, लेकिन उन्होंने इसको रिकवर किया है और उन्होंने कहा है कि वो प्रोग्रेसिवली लाइज कर रहे हैं गवर्नमेंट के साथ, आगे भी करते रहेंगे जिससे कि उनकी सप्लाई चेन अच्छे से मेंटेन रह सके। तो कंपनी की कमेंट्री में you know काफ़ी काफ़ी सेटिस्फैक्शन नज़र आया, लेकिन मेरे हिसाब से दोस्तों इस पूरे माहौल के चलते जो ब्रिटानिया का प्राइस इस समय बना हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लेटेड लगता है, ऐसा मेरा मानना है। अब आप देखें दोस्तों इसके क्या एक्सपेक्टेशंस हो सकते हैं, फोरकास्ट क्या हो सकती है। तो कंपनी ने अगर इससे बेहतर परफॉर्म किया आने वाले समय में तो फिर इसका जो एक साल के बाद का टारगेट होगा वो होगा approximately four thousand rupees, which is close to thirty nine hundred plus. तो ये होगा आपका एक साल के बाद रिटर्न्स, जो कि आपको देगा करीब 14% के रिटर्न्स। हाउएवर अगर यहाँ से कोई कंजम्पशन में गिरावट आती है, कंपनी के परफॉर्मेंस में कुछ गिरावट आती है, मार्जिन में में कोई गिरावट आती है, या फिर रॉ मटेरियल में कोई बढ़ोतरी होती है, आप समझ रहे हैं रॉ मटेरियल की कॉस्ट भी तो होती है, अगर रॉ मटेरियल की कॉस्ट बढ़ी तो भाई कंपनी में गिरावट आ सकती है, उसके स्टॉक प्राइस में गिरावट आ सकती है, उसके परफॉर्मेंस में गिरावट आ सकती है और उसमें आपको सिक्स टू सेवन परसेंट की गिरावट नजर आ सकती है। और अगर ज़्यादा गिरावट आ गई तो अप्रॉक्सीमेटली 20% के ऊपर भी आपको गिरावट दिख सकती है। बट अगर if you are hopeful then your price on the upper side is capped at thirty nine hundred plus. So ये अगर आपको टारगेट चाहिए तो you can consider buying at this moment as well. रही बात कंपनी की क्वालिटी की, तो उसमें कोई भी डाउट नहीं। अगर आप इसको कंपेयर करेंगे एच यू एल के साथ में तो आप जान करके हैरान रह जाएंगे कि एच यू एल से ज़्यादा बम्पर परफॉर्मेंस रहा है इसका पास्ट में, इन पास्ट फाइव ईयर्स। अगर पिछले एक साल के बारे में बात करेंगे तो एक साल में इसके returns are almost same as H U L. अगर आप वैल्यूएशन की बात करेंगे तो जितने भी भाई एच यू एल से मुझे इसको एक्चुअल में कंपेयर करना नहीं चाहिए था, लेकिन H U L is F M C G leader, इसलिए मैंने इसको कंपेयर किया। अदरवाइज जिस सेगमेंट में ये काम करता है उनसे आप कंपेयर करेंगे तो आप पाएंगे जो तीन टॉप परफॉर्मर हैं उनमें से आप इसको चीपेस्ट पाएंगे, ऑलमोस्ट चीपेस्ट पाएंगे। In price to earning ratio आप पाएंगे it is cheapest, price to book ratio में आप पाएंगे it is on second number. Dividend yield के बारे में बात करेंगे तो डिविडेंड यील्ड भी इसकी ठीक ही है। तो ओवरऑल ब्रिटानिया आपको ठीक ठाक लगेगा, लेकिन मेरे हिसाब से दोस्तों ये स्टॉक थोड़ा सा ओवर वैल्यूड है जिस हिसाब से इसने इस साल परफॉर्मेंस दिखाई है। हाउएवर पिछले साल के परफॉर्मेंस के बारे में बात करें, there is no second thought about it, the company's revenue has been going up, profitability भी बढ़ रही है, कहीं पर आपको इसमें कोई स्लैकिशनेस नजर नहीं आएगी।
तो क्या अभी इस इस प्राइस पे स्टॉक ओवर वैल्यूड है? दोस्तों मुझे लगता है कि इस आ, समय जो प्राइस चल रहा है ऑलमोस्ट क्लोज टू 3500, इसमें थोड़ा सा मुझे ओवर वैल्यूएशन नज़र आ रही है। ऑल्दो इंडस्ट्री की पी है 61 62 के आसपास और आपको उससे ये सस्ता मिल रहा है, तो इंडस्ट्री के कंपैरिजन में अभी भी सस्ता है, लेकिन इसमें ऑलमोस्ट आ रही सारी की सारी अच्छी न्यूज़, अच्छे एफएमसीजी के you know growth perspectives सारे फैक्टर इन हो चुके हैं, तो इसमें ज़्यादा अभी फ़िलहाल ग्रोथ फ्यूल होने की उम्मीद कम है। स्पेशली एक महीने में स्टॉक ऑलरेडी 10% ऊपर है, जबकि सेंसेक्स है फ्लैट, सेक्टर है ऑलमोस्ट 1 और 2% अप, तब भी आपको ब्रिटानिया अच्छे खासे रिटर्न दे के जा चुका है विद इन 1 मंथ। तो you know काफ़ी रनअप भी हो चुका है इन पास्ट 1 मंथ। एक साल में देखा जाए तो आपको you know पूरी की पूरी मार्केट, पूरी पूरी दुनिया जूझ रही है कोरोना वायरस के इश्यूज और उसके रिपरकशंस को लेकर के, जबकि ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज़ करीब 18% ऊपर है। सो यू कैन अंडरस्टैंड कि बहुत दमदार कंपनी है, दमदार स्टॉक है, लेकिन इसको बाय करने के जो मौके होते हैं उनको गंवाना नहीं। दोस्तों मैं आपको इसको बहुत दिनों से बोल रहा था 2500, 2700 के वो लेवल से जिस पे कि आप इस पर फ्रेश बाय कर सकते हैं, तो I am sure आप लोगों ने बाय किया होगा। तीन साल में 93% के दमदार रिटर्न्स, सेक्टर 65, सेंसेक्स 8%। सो दोस्तों ये वो परफॉर्मेंस है दोस्तों जो कि मेरे हिसाब से आपके you know आपके पोर्टफोलियो को हमेशा ग्रीन रख सकती है। अब इसके लेवल्स बात कर लेते हैं, तो इसके जो पिवट पॉइंट पे लेवल हैं वो आपको दिख रहा है। इस समय वो अपने जो रेजिस्टेंस लेवल है सेकंड रेजिस्टेंस के आसपास ट्रैवल कर रहा है। भाई ये वो दूरी है जिसको उसने ट्रैवल करा है फ्रॉम here till here. तो अभी अपने रेजिस्टेंस जोन में जा रहा है। यहाँ से ऊपर दोस्तों मेरे हिसाब से इसमें अप साइड ज़्यादा ज़्यादा पॉसिबल है नहीं, क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड है गिवन द मार्केट कंडीशंस। अब इसमें आ, क्या फ्रेश बाइंग कर सकते हैं? भाई मेरा मानना यह है in case if I want to keep at your place, मैं इसको इस प्राइस पे बाय नहीं करूँगा। This is my personal personal thinking. क्योंकि मेरे पास ये स्टॉक दोस्तों मैंने 2500 रुपीज़ के ऊपर रिसेंटली लिया था जब ये कोरोना वायरस के चक्कर में स्टॉक काफ़ी तेज़ी से गिर रहा था। Then I recently bought it at 2500 और 2500 ये वो लेवल से, ये देखिए this is the level when I bought it, और उसके बाद भी नीचे गया था, लेकिन मैंने वहाँ पर इसको बाय नहीं किया। Somehow I do not buy, जब वो स्टॉक गिर रहा होता है तब बाय नहीं करता हूँ, जब उसमें थोड़ी सी स्ट्रेंथ आती है तब मैं बाय करता हूँ। यहाँ पे मैंने बाय किया था और उसके बाद देख सकते हैं आप, wow what a fantastic move it has shown. यहाँ से ये this is the kind of move, लेकिन अभी भी मैंने इसे प्रॉफिट बुक नहीं किया है और नहीं करने के मूड में हूँ। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं यहाँ पर इसको खरीद लूँगा तो I will not buy it, क्योंकि बॉलिंजर बैंड के मीडियन के आसपास ये आ गया है। अगर बाई चांस ये नीचे क्रैक करता है, अपने लोअर बैंड पे आता है which is going to be close to 3000 rupees, yes उस प्राइस पे आप चाहें तो थोड़ा सा फ्रेश बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं। फिलहाल अगर आप वेट कर सकते हैं तो और भी अच्छी बात है, लेकिन ये आप सोच रहे हैं ये 2500 पे दोबारा जाएगा तो अभी फ़िलहाल रिसेंटली तो मुझे नज़र नहीं आ रहा इसका नीचे इतना नीचे गिरना, लेकिन अगर गिरता है तो you must be the first person to buy it.
अभी आप देख सकते हैं मनी फ्लो इंडेक्स भी नीचे गिर रहा है, वॉल्यूम में भी थोड़ी बढ़ोतरी आई है, वॉल्यूम बढ़ रही है, this is a positive sign. अगर हम लोग बात करें इसके मूविंग एवरेजेस में तो जो ये पर्पल लाइन है ये आपको दिखा रही है 20 moving average, red line is showing you 50 moving average, green line is showing you 100 and blue line is showing you 200 moving average. सब बिल्कुल एकदम क्लोज क्लोज से हो गए हैं ना, तो दोस्तों आपको ज़्यादा साफ से दिखाई नहीं पड़ रहा होगा, थोड़ा इनलार्ज करके दिखाता हूँ। सो ये अपने 20 मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे चलता है। आप देखिए इसके पुराना चार्ट देखिए, तो कहाँ पर ये इसने ट्वेंटी, 20 मूविंग एवरेज के सपोर्ट तोड़ा था, यहाँ पर, और उसके बाद बहुत तेज़ी से गिरा था, है ना, और उसके बाद जब इसने पकड़ लिया उसके बाद ये 20 मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे ही आपको मिलता है और बाउंस बैक कर जाता है। तो फिलहाल अभी इसका 20 moving average support is close to 3200। तो 3200 का वो सपोर्ट है जहाँ पर आप चाहें तो शॉर्ट टर्म के लिए इसको 3200 के लेवल पे बाय कर सकते हैं और 3200 के लेवल पे बाय करके इस पे 5-10% का अपना शॉर्ट टर्म का मुनाफा निकाल सकते हैं। तो this is what I wanted to suggest you. इसमें आप वॉल्यूम देख सकते हैं, अच्छी खासी वॉल्यूम की बढ़ोतरी नज़र आ रही है रिसेंटली, तो प्राइस इसी कारण ऊपर भी गया है। अब बात करेंगे भाई इसमें क्वांटिटी ट्रेड हुई है आज के दिन क्लोज टू 7,86,000 की क्वांटिटी और डिलीवरी हुई है 34% की आज, that is second of June को। सो दोस्तों दमदार स्टॉक है, इसीलिए इसमें दमदार डिलीवरी भी रहती है। Results are not very good but at the same time not very bad also. ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल गिरावट आ गई, लॉस पोस्ट कर दिया या फिर बहुत बड़ा फॉल आ गया। तो कंपनी के results are okay, not very nice, but मेरे हिसाब से यहाँ पर अगर आपको कोई करेक्शन मिलता है तो मैंने आपको लेवल बता दिया जहाँ पर आप उसको शॉर्ट टर्म के लिए बाय कर सकते हैं, कहाँ पर आपको लॉन्ग टर्म के लिए बाय करना है। सारे के सारे प्राइसेस मैंने आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। I am sure आप लोग को डिसीजन मेकिंग में आसानी होगी। Thank you so much friends for watching and giving your precious time. Bye bye for now.